परिचय राधा क्या कर रही हो? वाँ, ये तो बहुत संदर है, तुमने इसे कैसे बनाया? मैंने इसे प्रकार और पेंसिल की सहायता से बनाया लेकिन क्या इस वृत को बनाने के लिए हमें सचमुझ प्रकार और पेंसिल की आवशक्ता पढ़ती है? हाँ, एकदम सही आकरती बनाने के लिए हमें इन सभी रेखा गणती उपकरणों की आवशक्ता पढ़ती है क्या तुम इस कोण को देख सकती हो? हाँ, ये तीस अंश का कोण है मैंने इसे प्रकार और स्केल की सहायता से बनाया है लेकिन कैसे? मैं भी ऐसी खना जाती हूँ मेरे साथा, मैं तुम्हें सिखाती हूँ इस पाट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे एक दिएगाए कोण को दुभाजित करना एक दिएगाए रेखा खंड के लंबरदक की रचना करना 60 अंश एत्यादी का कोण बनाना दिएगाए आधार, एक आधार कोण तथा अन्ने दो भुजाओं के योग से तिर्भुज की रचना करना दिये गए परिमाप और दो आधार कोणों की साहता से तिर्भुज की रचना करना एक तिर्भुज की रचना करना जिसमें परिमाप और दो आधार कोण दिये हों परिभाशा रेखा गणित में रचना से तातपर्रे आक्रितियों, कुणों और रेखाओं को सही सही बनाने से है इन्हें हम परकार अंशांकित पट्री और पैंसिल की साहिता से बना सकते हैं कुछ रचनाओं में जहां माप लेनी की भी अवशक्ता होती है हम अंशांकित पट्री और चांदा का भी प्रयोग कर सकते हैं। एक दिये गए कोण का समद्वी भाजक मित्रों, हम वृत्त, एक दिये गए रेखाखंड का लंबार्धक और तीस अंश और पैंतालिस अंश के कोण बनाना जानते हैं। अब हमें एक दिये गए कोण का सम्दुई भाजग बनाना सीखेंगे. माना की कोई कोण A, B, C है. अब हमें इस कोण का सम्दुई भाजग बनाना है. सबसे पहले हम B को केंद्र मान कर किसी भी तृच्या का कोई चाप लगाएंगे, जो B, A और B, C किरणों को क्रमशा E और D पर प्रतिछे दित करेगा. फिर D को केंद्र मान कर D, E की आधी लंबाई से अधिक की त्रिच्या लेकर हम एक चाप लगाएंगे. ठीक इसी तरह E को केंद्र मान कर D E की आधी लंबाई से अधिक की त्रिच्या लेकर हम एक और चाप लगाएंगे जो पहले चाप को F पर प्रतिच्छे दित करेगा अब हम किरण B F खीचेंगे यही किरण B F कौन A B C की समद्री भाजक है हम कैसे कह सकते हैं कि B F एक कौन समद्री भाजक है चलिए इसे सिद्ध करते हैं D F और E F को मिला दीजिए अब तिरभजों B E F और B D F में B E बराबर B D क्योंकि यह एक ही चाप की त्रिच्या है E F बराबर D F क्योंकि यह भी बराबर दीजिया की चाप है B F बराबर B F जो की दोनों में है इसलिए S S S समरूपता नियम के नुसार तिरभज B E F सरवांगसम है तिरभज B D F के जिससे हमें कौन E B F बराबर कौन D B F प्राप्त होता है इसलिए B F एक कौन दूइभाजक है दिये गए रेखा खंड का लंबार धक अब हम एक दिये गए रेखा खंड के लंबार धक की रचना करना सीखेंगे एक रेखा खंड A B है हम इसके लंबार धक की रचना करना चाहते हैं रचना के चरण सबसे पहले A को केंद्र मान कर A B की लंबाई के आधे से अधिक की तृच्या लेकर रेखा खंड A B के दोनों और एक एक चाप लगाईए ठीक इसी तरह B को केंद्र मान कर उसी तृच्या के एक एक चाप रेखा खंड A B के दोनों और लगाईए जो पहले वाले दोनों चाप को क्रमशा P और Q पर प्रतिछेदित करेगा अब P Q को मिलातें P Q A B को M बिंदू पर प्रतिछेदित करेगी यही रेखा P M Q रेखाखंड A B की अभीस्ट लंबार धक है चलिए सिद्धे करते हैं कि P M Q रेखाखंड A B का लंबार धक है A और B को P तथा Q से मिलाकर A B, A Q, B P और B Q बनाईए अब P A Q और P B Q तिरफुजों में A B बराबर B P क्योंकि यह बराबर तृजिया की चाप है A Q बराबर B Q क्योंकि यह भी बराबर तृजिया की चाप है P Q बराबर P Q यह दोनों में हैं इसलिए S A S समरूपता नियम के नुसार तिरफुज P A Q सरवांगसम है तिरफुज P B Q के इसलिए C P C T द्वारा कौन A P M बराबर है कौन B P M के अब तिरफुजों P M A और P M B में A P बराबर B P बराबर तृजिया की चाप P M बराबर P M यह दोनों में हैं कौन A P M बराबर कौन B P M जैसा की उपर सिद्ध हो चुका है इसलिए S A S समरूपता नियम के नुसार तिरफुज P M A सरवांगसम है तिरफुज P M B के इसलिए A M बराबर B M और कौन P M A बराबर कौन P M B C P C T के द्वारा रहके क्यों कौन अभी ग्रहित का प्रेयोग करते हुए कौन P M A जमा कौन P M B बराबर एक स्वस्सी डिग्री अथवा हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं कौन P M A बराबर कौन P M B बराबर नपे डिग्री इसलिए P M जो P M Q है रेका खंड A B का लंबार धक है 60 अंश का कोन हम 30 अंश और 45 अंश के कोनों की रचना करना जानते हैं अब हम किसी दी गई किरन के प्रारंभिक बिंदू पर 60 अंश के कोन की रचना करना सीखेंगे एक किरण AB है, जिसका प्रारंभिक बिंदू A है हम एक ऐसी किरण AC की रचना करना चाहते हैं जिससे कों CAB बराबर 60 अंश हो रचना के चरण A को केंद्र मान कर किसी भी तरिज्या का एक वृत्त का चाप लगाईए जो AB को किसी बिंदू पर प्रतिछे दित करेगा माना कि वह बिंदू D है अब D को केंद्र मान कर पहले वाली ही तरिज्या का एक और चाप लगाईए जो पहले वाले चाप को किसी बिंदू पर प्रतिछे दित करेगा माना कि वह बिंदू E है अगले चरण में E से होते हुए किरण AC खींचिये यही कोण CAB 60 अंश का अभीष्ट कोण है अब चलिए देखते हैं हम इस विधी से किस प्रकार 60 अंश का अभीष्ट कोण प्राप्त करते हैं DE को मिला दीजिये तब रजना के अनुसार AE बराबर AD बराबर DE है इसलिए तिर्भुज EAD एक संभाहु तिर्भुज है तिर्भुज EAD भी एक संभाहु तिर्भुज है क्योंकि कोण CAB 60 अंश का है एक तिर्भुज की रचना दिये गए आधार एक आधार कोण तथा अन्य दो भुजाओं के योग की साहिता से तिर्भुज की रचना करना ABC कोई तिर्भुज है BC जिसमें आधार B एक आधार कोण और AB जमा AC तिर्भुज ABC की अन्य दो भुजाओं का योग है हमें तिर्भुज ABC की रचना करनी है रचना के चरण एक आधार BC खीजें और बिंदू B पर दिये गए कोण के बराबर एक कोण XBC बनाएं अगले चरण में किरण BX से AB जमा AC के बराबर एक रेखा खंड BD काटें अब DC को मिला दें और कोण BDC के बराबर एक कोण DCY बनाएं CY BX को प्रतिचेदित करेगी यही तिरभुज ABC हमारा अभीष्ट तिरभुज है आईए देखते हैं कि ABC किस प्रकार एक तिरभुज है ACD तिरभुज में कोण ACD बराबर कोण ADC रजना के अनुसार इसलिए AC बराबर AD तब AB बराबर BD घटा AD बराबर BD घटा AC या AB जमा AC बराबर BD हम जानते हैं कि तिरभुज की दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से अधिक होता है इसलिए ABC एक तिरभुज है दिये गए आधार एक आधार कोण तथा अन्य दो भुजाओं के अंतर की साहिता से तिरभुज की रचना करना आधार BC आधार कोण B और दो भुजाओं का अंतर दिया गया है यहां हमारे पास दो स्थितिया हैं दो भुजाओं का अंतर या तो AB घटा AC होगा अधवा AC घटा AB होगा हमें तिरभुज ABC बनाना है चलिए सबसे पहले पहली स्थिति का प्रयोग करते हुए तिरभुज बनाते हैं जब AB बड़ा है AC से और AB घटा AC दिया हुआ है रचना के चरन सबसे पहले आधार BC खीचें और बिंदू B पर दिये गए कोण के बराबर एक कोण XBC बनाएं अब किरण BX से AB घटा AC के बराबर एक रेखा खंड BD काटें अगले चरन में DC को मिला दें और DC का लंबार्धक PQ खीचें इसे BX को एक बिंदू A पर प्रतिछेदित करने दें AC को मिला दें यही ABC हमारा अभीष्ट तिर्भुच है चलिए, अब दूसरी स्थिति का प्रयोग करते हुए तिर्भुच बनाते हैं जिसमें AB छोटा है AC और AC घटा AB जो दिया गया है रचना के चरण सबसे पहले आधार BC खीचें और बिंदू B पर दिये गए कोण के बराबर एक कोण XBC बनाएं अब किरण BX से AC घटा AB के बराबर एक रेखा खंड BD काटें अगले चरण में DC को मिला दें और DC का लंबार धक PQ खीचें BQ को BX को एक बिंदू A पर प्रतिछे दित करने दें AC को मिला दें यही ABC हमारा अभीष्ट तिर्भुज है चलिए दिये गए परिमाप और दो आधार कोणों की साहिता से एक तिर्भुज की रचना करें माना की कोण B और कोण C दिये गए कोण है और BC जमा CA जमा AB परिमाप है हमें एक तिर्भुज ABC की रचना करनी है रचना के चरन सबसे पहले एक रेखा खंड XY कीचिये जो BC जमा CA जमा AB के बराबर हो अब कोण LXY और MYX की रचना कीजिये अब कोण LXY और कोण MYX को समद्री भाजित कीजिये ये समद्री भाजक एक दूसरे को बिंदू A पर प्रतिच्छे दित करेंगे अगला चरन AX और AY के लंबर्दकों PQ और RS की रचना करेंगे PQ XY को B पर तथा RX XY को C पर प्रतिच्छे दित करेंगा यही ABC अभीष्ट तिर्भुज है उधारन चलिए एक उधारन को देखते हैं जिसमें हम एक ऐसे तिर्भुज ABC की रचना करेंगे जिसमें कौन B बराबर 60 अंश कौन C बराबर 30 अंश और AB जमा BC जमा CA बराबर 15 सेंटिमीटर है रचना के चरन सबसे पहले हम एक रेखा खंड P Q बराबर 15 सेंटिमीटर खीचेंगे जो AB जमा BC जमा CA के बराबर होगा अब P बिन्दु पर एक 60 अंश का कौन और Q बिन्दु पर 30 अंश का कौन बनाईगे इन कौन को समदी भाजित कीजिए इनके समदी भाजक एक दूसरे को बिन्दु A पर प्रतिछे दित करेंगे अब लंबार्द को AP और AQ की रचना कीजिए जो P Q को क्रमशा B और C पर प्रतिछे दित करेंगे अब AB तथा AC को मिला दीजिए यही ABC अभीष्ट तिर्फुच है क्या आप जानते हैं जियोमेट्री शब्द ग्रीक शब्द जियो जिसका ताथपर है प्रित्वी तथा मेट्रिया जिसका ताथपर है मापना से बना है अंक गणित के साथ साथ रेखा गणित भी पूर्व आधोनिक गणित के दो क्षेत्रों में से एक थी प्राजीन मिस्रवासियों ने 3000 इसा पूर्व पहले रेखा गणित का प्रयोग किया था उनके बहुत सारे सूत्रों में से वृत्तिका लगभग सही ख्षेत्रफल निकालने का सूत्र भी था अपने अद्भुत रेखा गणितिये कारियों के कारण रेखा गणित का पिता प्राया 300 इसा पूर्व के मिस्र के युकलिक नाम के गणितग्य को गहा जाता है उसके किये गए कारियों में इतने प्रभावी तत्व थे जो बीस्वी शताब्दी के आरंभ तक उन गणित की किताबों में रहे जिनका प्रयोग पढ़ाने के लिए किया जाता था यदि A, B जमा A, C, B, C से कम या बराबर है तो किसी भी तिर्भुज की रचना संभव नहीं है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोराएं दिये गए कौन को समद्री भाजित करना दिये गए रेखा खंड के लंबार्धक की रचना करना दिये गए कौन की रचना करना दिये गए आधार एक आधार कौन तथा अन्ने दो भुजाओं के योग की सहयता से तिर्भुज की रचना करना दिये गए आधार एक आधार कोण तथा अन्य दो भुजाओं के अंतर की सहयता से तिर्भुच की रचना करना दिये गए परिमाप और दो आधार कोणों की सहयता से एक तिर्भुच की रचना करना